हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे दो लेटेस्ट प्रोसेसर में, एक है MediaTek G99 और एक है Snapdragon 732G। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लॉन्च डेट से। तो MediaTek G99 launch हुआ है 2022 में, हाल ही में लॉन्च हुआ है। स्नैपड्रैगन लॉन्च हुआ था 2020 में, दो साल हो चुके हैं इसको लॉन्च हुए। और सीपीयू स्पीड की बात की जाए तो MediaTek में आपको मिलते हैं टू प्लस छः कोर, जो दो कोर है ए सेवेंटी सिक्स के साथ two point two gigahertz octa core की स्पीड से है। जो छः कोर है ए फिफ्टी फाइव के साथ टू पॉइंट जीरो का हार्ट ओक्टा कोर की स्पीड से है। और जो स्नैपड्रैगन है इसमें आपको दो प्लस छः कोर मिलते हैं, जो दो कोर है ए सेवेंटी सिक्स के साथ टू पॉइंट थ्री का हार्ट ओक्टा कोर की स्पीड से है। जो छः कोर है ए फिफ्टी फाइव के साथ एक पॉइंट आठ गीगाहर्ट्ज़ ओक्टा कोर की स्पीड से है। और स्पीड के मामले में देखा जाए दोनों में ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है और दोनों में आपको सिक्सटी फोर बिट्स ओक्टा कोर का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। बात करते हैं इसके नैनोमीटर की, तो MediaTek में आपको मिलता है सिक्स नैनोमीटर, स्नैपड्रैगन में है एट नैनोमीटर। आपको बता दें कि जितना भी नैनोमीटर कम होता है उतनी ही बैटरी कैपेसिटी ज़्यादा होती है। जीपीयू की बात की जाए तो MediaTek में है माली का जी सत्तावन एम सी टू का, स्नैपड्रैगन में है छः सौ अठारह का। रैम सपोर्ट की बात की जाए दोनों में सेम है, dual channel L P D R four X का सपोर्ट है। इक्कीस सौ तैंतीस मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड आपको दोनों में ही देखने को मिल जाती है। मेमोरी सपोर्ट दोनों में सेम है, E M C five point one. और अब बात करते हैं कैमरा सपोर्ट की, तो आपको दोनों में सेम मिलता है सिंगल कैमरा तो एक सौ आठ प्लस थर्टी टू का। MediaTek में डुअल कैमरा है सोलह प्लस सोलह का। स्नैपड्रैगन में आपको डुअल कैमरा मिलता है twenty two plus twenty two का। और इसकी बात करते हैं अब हम डिस्प्ले सपोर्ट की, तो MediaTek में है full H D plus one twenty hertz का रिफ्रेश रेट मिलता है। स्नैपड्रैगन में आपको मिलता है क्वाड एच डी प्लस, जिसमें आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा और फुल एच डी में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का। और अब बात करते हैं इसके वीडियो सपोर्ट की, तो मीडिया जो MediaTek है इसमें बताया जा रहा है कि इसमें आपको टू के वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलेगा थर्टी एफ पी एस पर। स्नैपड्रैगन में है फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन थर्टी एफ पी एस पर। वीडियो सपोर्ट में स्नैपड्रैगन बेस्ट है। स्कोर के मामले में देखा जाए तो MediaTek का स्कोर आता है तीन लाख चालीस हज़ार के प्लस में, स्नैपड्रैगन का स्कोर आता है तीन लाख प्लस में। और ये था दोनों का स्कोर। और अब बात करते हैं दोनों के गीकबेंच स्कोर की, तो Mediatek में आपको मिलते हैं सिंगल कोर 550, मल्टीपल कोर है सोलह सौ तिरसठ। Snapdragon में आपको सिंगल कोर मिलते हैं पाँच सौ इकहत्तर, मल्टीपल कोर है सत्रह सौ छिहत्तर। और ये था कंपैरिजन दोनों प्रोसेसर का। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।